तो सोचता हूँ कि अंजाम Nainital क्या होगा। यहाँ राह भी बहुत ही पथरीली है और रास्ते भी बहुत ज़्यादा पथरीले, क्योंकि यहाँ के लोग भी कुछ ना कुछ कांच जैसे ही हैं। तो इसी शायरी के साथ आज की शुरुआत हो रही है। नमस्कार, मेरा नाम रोहित वर्मा है। आवाज़ 24 four into seven news में आपका स्वागत एवं अभिनंदन। तो इस वक्त हम हैं जूम लैंड के करीब और हम बहुत ही ज्वलंतशील मुद्दा लेके आप सभी के समक्ष आए हैं और वो मुद्दा है यहाँ की सड़क। जो यहाँ की सड़क आप देखेंगे तो दिन प्रतिदिन धंसते जा रही है और लोगों को शायद पता भी नहीं है कि यहाँ की जो सड़क है आने वाले दिनों में या जो आने वाला मानसून होगा वो बहुत ही जल्द धंस जाएगी। और यहाँ पर बहुत सारे टूरिस्ट हैं वो जो आ रहे हैं यहाँ पर, उन्हें बिल्कुल भी नहीं पता है कि क्या अंजाम हो सकता है इस सड़क पर या वो अपनी जान जोखिम में देकर यहाँ पर आ रहे हैं। तो मैं आपको और आगे ले चलता हूँ, इस पूरी सड़क को आपको दिखाऊंगा। आ, बात यह भी है कि यहाँ पर डीएम साहब आ चुके हैं, कुमाऊं कमिश्नर स्वयं आ चुके हैं, सारे के सारे जितने भी एडमिनिस्ट्रेशन के लोग हैं सारे के सारे यहाँ पर आ चुके हैं। उन्होंने गौरतलब भी करी है इस जगह को निरीक्षण करने के बावजूद भी यहाँ पर ऐसी कोई भी सुविधा या कोई भी चेतावनी जैसा बोर्ड नहीं लगाया गया है कि ये जगह खतरे की जद में है। हम थोड़ा आगे को चलते हैं और कुछ लोगों से बात करने की हम लोग कोशिश करेंगे कि क्या उन्हें पता भी है जिस सड़क पर या किस जगह पर वो बैठे हुए हैं वो कितनी डेंजर है और आने वाले दिनों में या कभी भी शायद इसी वक्त भी यहाँ पर ये सड़क धंस जाए, क्योंकि आप देख रहे हो कितनी बड़ी बड़ी दरारें पड़ चुकी हैं। ये दरारें सिर्फ कुछ ही दिन में पड़ी हुई हैं। कुछ दिन पहले ये सड़क बिल्कुल एकदम सपाट थी और आज हम देख रहे हैं एक जहां पर वो लड़का और लड़की स्वयं बैठे हुए हैं और फोटो खिंचा रहे हैं, वो कितनी नीचे जा चुकी है। हल्के हल्के दिन प्रतिदिन ये सड़क और नीचे जाती जा रही है। हम लोग अपना, हम लोग जान का अपना जोखिम देकर उस जगह पर तो नहीं जाएंगे। तो चलिए हम कुछ लोगों से बात करने की कोशिश करते हैं। एक्सक्यूज मी सर, हेलो, कहाँ से हैं आप?
हम वैसे सितारगंज।
अच्छा, सितारगंज से भी आप टूरिस्ट हैं, uh, पहली बार Nainital आए हैं?
हाँ, पहले भी आ चुके हैं कभी।
जी, ये भी पहली बार Nainital आए हैं। तो सर मैं आपसे पूछना चाहूंगा, क्या आपको पता है ये जगह जो है दिन प्रतिदिन धंसते जा रही है, यहाँ पर आना भी और यहाँ पर स्ट्रिक्टली मना है, आपको कुछ पता है इसके बारे में?
इसके बारे में पता नहीं है।
जी, आपको शायद मालूम नहीं होगा। आप लोग अपनी जान जोखिम में देकर यहाँ पर खड़े हो रहे हैं और बहुत ही जल्द ये सड़क धंस जाएगी, तो आपको शायद नहीं पता है।
नहीं नहीं।
तो मैं भी आपसे कहना चाहूंगा प्लीज यहाँ पर आप नहीं आए क्योंकि ये बहुत ही जल्द धंसने वाली है ये जगह। तो प्लीज मैं आपसे सर कहना चाहूंगा कि ये जगह बहुत ही जल्द धंसने वाली है, शायद किसी को भी पता नहीं है ये जगह।
सर हमारा पच्चीस तीस साल से ऐसी नहीं थी पहले ये।
जी, ये आप आप अपना नाम बताएं सर।
पहले बिल्कुल प्लेन थी जावेद अख्तर सर।
जावेद जावेद अख्तर जी हमारे समक्ष हैं। तो सर आप थोड़ा सा इधर आ जाएं, मैं आपको कहूंगा कि वहां बिल्कुल भी नहीं बैठे, आप थोड़ी देर पहले बैठे थे।
जी जी जी।
तो आप कितने सालों से Nainital आ रहे हैं?
सर सन चौरासी में पहली बार आया था।
अच्छा,
तो मतलब छत्तीस साल हो गए आते हुए बराबर।
तो सर को 36 साल Nainital में मतलब आते हुए हो चुके हैं। सर, आपने ये सड़क का हाल पहली बार देखा है क्या? इससे पहले ये सड़क ऐसी थी?
ऐसे नहीं थी, ये गार्डन भी नहीं था पहले तो, पहले तो पहले तो ऐसे था, अब ये धंसने लगी है, कोई नीचे बैठ गई है थोड़ी सारी ये।
हाँ जी जी, ये आपको मैं हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ये सड़क अब आ, इस मानसून में ये एनी how धस जाएगी।
हाँ, अब ये ये खतरा लाहक है इससे महाराज।
मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर स्वयं हमारे कुमाऊं कमिश्नर साहब आए थे, उन्होंने सख्त आदेश दिए थे कि यहाँ पर कोई लोग ना आए, कोई लोग ना बैठे। क्या आपने ऐसी कोई चेतावनी या बोर्ड देखा अभी तक?
कोई कुछ नहीं देखा, ये बैरिकेडिंग करनी चाहिए थी यहाँ पे, फिर बैरिकेडिंग करनी चाहिए था, कोई ना आए, not allowed करना चाहिए था यहाँ पे।
जी बिल्कुल।
अब तो शाम को तो बहुत बैठते हैं, अब तो आपको दो चार दिखाई दे रहे हैं धूप में, नहीं शाम को तो रात में तो बहुत बैठते हैं आकर यहाँ।
जी हम्म। जी देखिए, ये टूरिस्ट साहब इतने सालों से Nainital आ रहे हैं और ये भी बोल रहे हैं कि यहाँ पर ऐसी कोई भी बैरिकेटिंग नहीं की गई है, यहाँ पर ऐसा कोई भी साइन नहीं दिया गया है कि यहाँ पर ये जगह खतरे की जद में है। तो मैं जो भी लोग इसके जिम्मेदार हैं या नगर पालिका से हम ये गुजारिश करना चाहेंगे कि एटलीस्ट आप यहाँ पर पूरे जो एरिया है यहाँ पर एक फेंसिंग लगा दीजिए, जिससे यहाँ पर जो टूरिस्ट आ रहे हैं उन्हें एटलीस्ट पता तो लगे कि ये जगह जो है पूरी खतरे की जद में है और ये कभी भी गिर सकती है। चाहे हमारे कुमाऊं कमिश्नर साहब स्वयं यहाँ पर आए थे, उन्होंने पूरा निरीक्षण करा और सख्त आदेश दिए सभी को, चाहे यहाँ पर जितने भी लोग फुटपाथ लगाते हैं कि यहाँ पर कोई भी दुकान ना लगाई जाए। लेकिन अभी दिन का वक्त है, दिन दोपहरिया का वक्त है, आप पीछे देख रहे होगे मेरे उधर, वहां पर वहां पर दुकान लगनी शुरू हो गई है। थोड़ी देर बाद यहाँ पर ये जो एरिया है पूरा दुकानों से भर जाएगा और सारे दुकानदार अपनी जान को जोखिम में डालकर यहाँ पर दुकान लगा रहे हैं। आ, शायद मैं तो यही कहूंगा कि जब तक कोई अनहोनी नहीं होगी लोग तब तक नहीं जागेंगे। क्या हम कोई ऐसी अनहोनी का वेट कर रहे हैं या प्रशासन ऐसी अनहोनी का वेट कर रहा है कि जब तक ऐसी कोई कैजुअलिटी यहां पर नहीं हो जाती उसके बाद ही जागा जाएगा? तो आप देख रहे हो पीछे भी यहाँ पर पहली दुकान लग चुकी है, थोड़ी देर बाद यहाँ पर दुकान लगना शुरू हो जाएगी। तो आइए थोड़ा सा हम आगे चलते हैं और जो यहाँ पर फुटपाथ वाले लोग हैं उनसे एक बार बात करने की कोशिश करते हैं। हेलो सर, आपको पता है यहाँ पर अभी फिलहाल जो दुकान लगाना है वो मना है? आपको पता है आप अपनी जान जोखिम में डालकर यहाँ पर दुकान लगा रहे हैं। यहाँ पर स्वयं कुमाऊं कमिश्नर साहब, डीएम साहब खुद आकर सख्त आदेश दे चुके हैं कि यहाँ पर कोई भी दुकान नहीं लगनी है।
थोड़ी देर में बंद करने वाले वैसे।
अच्छा तो अभी आपने सुना कि जो यहाँ के अभी इनका फुटपाथ, ये इनको, इनकी जो दुकान है वो कह रहे हैं हम थोड़ी देर बाद हटाने वाले हैं। तो सर मैं आपसे भी कहना चाहूंगा कि आप हटा लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर जितने भी सख्त आदेश दिए गए हैं उसका पालन होना बहुत जरूरी है। मैं सिर्फ दरखास्त करना चाहूंगा कि यहाँ पर एटलीस्ट आप एक फेंसिंग तो लगा दीजिए जिससे लोगों को पता लगे, या एक साइन बोर्ड लगा लगवा दीजिए जिससे यहाँ पर जो भी टूरिस्ट आ रहा है, जो भी पर्यटक बंधु आ रहा है, उसको यहाँ पर पता लगे कि ये जगह जो है खतरे की जद में है। तो this is it for today from here. मिलेंगे हम आपसे दोबारा कोई और मुद्दे के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।